हेलो दोस्तों, Railway के अंदर काफ़ी बढ़िया वैकेंसी आई है। अगर आपको फॉर्म फिलअप करना है तो सबसे पहले मैं आपको जो इसका डिटेल नोटिफिकेशन है वो बताने वाला हूँ। काफ़ी बढ़िया भर्ती है और काफ़ी अच्छे पदों पर ये आई हुई है। तो कंप्लीट आप इस वीडियो को देखते रहिए। इस वीडियो के अंदर आपको सभी जो जानकारी है, कौन कौन फॉर्म फिलअप कर सकता है, इसके last date क्या रहेगी, फॉर्म कब से शुरू हो रहे हैं, पूरी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ। तो अपन सबसे पहले हम इस वीडियो के अंदर जान लेते हैं कि जो इसका जो एप्लीकेशन शुरू हो रही है वो डेट कब से शुरू हो रही है, इसका फॉर्म तो नौ नौ तारीख से यानी कि यानी कल से आपका ये फॉर्म शुरू हो जाएंगे। नौ तीन दो हज़ार चौबीस से इसके फॉर्म शुरू हो रहे हैं और जो इसकी last date रहने वाली है वो रहेगी आठ चार दो हज़ार चौबीस, यानी कि आप आठ अप्रैल दो हज़ार चौबीस को और लास्ट यहाँ पर ग्यारह बज के उनसाठ मिनट पर आपका ये फॉर्म का सबमिशन क्लोज हो जाएगा, ठीक है। और अगर आप इसमें कोई मॉडिफिकेशन करना चाहते हो, अगर आप फॉर्म भरते हो और उसमें कोई अगर आपको गलती हो जाती है तो उसका करेक्शन के लिए आपको अलग से टाइम दिया जाएगा। वो दिया जाएगा नौ चार दो हज़ार चौबीस से अठारह चार दो हज़ार चौबीस के बीच में, यानी कि आप नौ दिन के अंदर आपको करेक्शन, नौ या आठ दिन का आपको टाइम मिलेगा जिसके अंदर आप अपने फॉर्म में करेक्शन भी कर पाओगे। तो ये ये तो हो गई फ्रेंड्स ये जानकारी। अब मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ, ठीक है, इसके लिए एज क्या रखी गई है, ठीक है। तो सबसे पहले हम एज जान लेते हैं। तो यहाँ पर एज की हम बात करें तो यहाँ पर दो पोस्ट है। तो पहली पोस्ट जो रहेगी technical technician grade first single, ठीक है, और सेकंड रहेगी technician ग्रेड थर्ड, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करें तो इसमें आप देख सकते हो, इसमें लेवल फाइव के यहाँ पर रहेगा, सेवन्थ सीपीसी के अनुसार आपको सैलरी मिलेगी जो आपको मिलेगी उनतीस हज़ार दो सौ रुपये से, ठीक है। और यहाँ पर यहाँ पर टेक्नी technician ग्रेड फर्स्ट सिंगल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। इसके लिए यहाँ पर मेडिकल स्टैंडर्ड बी वन रहेगा और इसके जो एज लिमिट आपकी रखी गई है तो अठारह से छत्तीस साल के बीच में अगर आपकी एज है तो आप इसका फॉर्म फिलअप कर सकते हो। और इसमें अगर आप फॉर्म फिलअप करो तो आपकी एज की जो गणना की जाएगी वो एक सात दो हज़ार चौबीस से की जाएगी। और टोटल वैकेंसी इसमें जो आई हुई है वो रहेगी एक हज़ार बारानवे, यानी कि एक हज़ार बारानवे आपकी इसमें वैकेंसी रहने वाली है। अब हम आगे बात करें सेकंड जो आपकी पोस्ट रहेगी इसमें रहेगा टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के लिए, तो लेवल टू के अनुसार आपको सैलरी मिलेगी उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये आपको यहाँ पर सैलरी मिलने वाली है। और यहाँ पर इसकी एज लिमिट रखी गई है वो अठारह से तैंतीस साल के बीच में आपकी रखी गई है। और इसमें जो टोटल पोस्ट है आठ हज़ार बावन, यानी काफ़ी बड़ी जो वैकेंसी है यहाँ पर टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड में आपको देखने को मिल जाएगी। और दोनों की टोटल जो वैकेंसी आई है वो नौ हज़ार एक सौ चौवालीस वैकेंसी आपके लिए आई हुई है। फॉर्म फिलअप करना है आपको तो काफ़ी बढ़िया वैकेंसी है, कल से फॉर्म शुरू हो रहे हैं, फॉर्म कैसे भरना है उस पर मैं एक अलग वीडियो लेकर आने वाला हूँ, ठीक है। भी इंपॉर्टेंट जानकारी है जो आपके काम आती है वही मैं आपको इस वीडियो के अंदर बता रहा हूँ। इस नोटिफिकेशन अगर आप एस सी एस टी से आते हो तो यहाँ पर आप देखते हो वन पॉइंट एटीन में पॉइंट में आपको दिया हुआ है कि आपको यहाँ पर फ्री यहाँ पर ट्रैवल दिया जाएगा ट्रेन की तरफ से, ठीक है। यहाँ पर फ्री ट्रेन आपको टिकट दी जाएगी, इसमें आप, आप आराम से स्लीपर टिकट दी जाएगी अगर आप इसके लिए डिमांड करते हो तो ऑन रिक्वेस्ट पे, ठीक है। यहाँ पर ये काफ़ी बढ़िया ये अपडेट है। मेडिकल फिटनेस के बारे में भी ये दिया हुआ है तो आप इसको देख सकते हो, या मैं यहाँ पर आप मुझे मैं आपको टेलीग्राम पर डाल दूंगा या वीडियो को पॉज करके आप इसको कंप्लीट अच्छे से पढ़ सकते हो, ठीक है। अब इसके अलावा मैं आपको बताऊँ इसमें जो एज की जो आपको छूट दी जाने वाली S C S T candidate को जो छूट दी जाएगी वो आप देखते हो यहाँ पर पाँच साल की छूट दी जाएगी। और यहाँ पर O B C non creamy layer के लिए आपको यहाँ पर तीन साल की यहाँ पर छूट दी जाने वाली है। और एक सर्विसमैन के लिए आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है, यहाँ पर अलग अलग छूट है, तीन साल, छः साल और आठ साल की यहाँ पर आपको छूट दी गई है। और अगर आप पी डब्ल्यू बी डी के अंदर आते हो तो आपको यहाँ छूट दी गई है, कंप्लीट आप अपने स्क्रीन पर ये देख सकते हो।
टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के लिए जो आपको यहाँ पर छूट दी गई है एज में, उसके लिए भी आप ये छूट का पूरा देख सकते हो अपने स्क्रीन पर। वीडियो को पॉज करके आप अच्छे से इसको पढ़ सकते हो। तो आपके यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आप फॉर्म फिलअप कर रहे हो तो आपको ये काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है, ध्यान रखना है आपको। अगर आपकी आपकी एज है वो अठारह से छत्तीस साल और अठारह से तैंतीस साल यहाँ पर दोनों पोस्ट के लिए दी हुई है। अगर आपका अनरिजर्व यानी आप ई डब्ल्यू एस या अनरिजर्व के अंदर आते हो, आप जनरल के अंदर आते हो, तो आपकी जो आपका जो जन्म होना चाहिए वो दो सात उन्नीस सौ अट्ठासी के बाद का या पहले का नहीं होना चाहिए, ठीक है। दो सात उन्नीस सौ अट्ठासी है, अट्ठासी के बाद का ही आपका होना चाहिए। और इसके लिए आप देखते हो सेकंड के लिए यहाँ पर दो सात उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद का अगर आपका जन्म है तो आप इसके लिए फॉर्म फिलअप कर पाओगे। और ओबीसी के लिए आप देख सकते हो इसमें दो सात उन्नीस सौ पिचासी दिया हुआ है और दो सात उन्नीस सौ अट्ठासी इसके लिए दिया हुआ है। तो कंप्लीट आप पहले इस वीडियो को अच्छे से आप वीडियो को पॉज कर लीजिए एक बार और अच्छे से इसको इस एज लिमिट को आप देख लीजिए, ठीक है। और इस अगर आपका इस डेट यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ के बाद का अगर जन्म है तो आप तो भी आप फॉर्म फिलअप नहीं कर पाओगे। तो कंप्लीट एक बार इसको अच्छे से ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। अब इसके अंदर आपको फॉर्म फिलअप करो तो आपकी फ़ीस कितनी लगेगी, फ़ीस का भी मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप फॉर ऑल कैंडिडेट्स यानी कि आपको सभी के लिए आपके जो यहाँ पर यहाँ पर जो आपका जो फॉर्म फिलअप की फ़ीस लगेगी वो पाँच सौ रुपये लगने वाली है, ठीक है। और यहाँ पर सेकंड जो पॉइंट है इसमें S C S T, ex serviceman, female, transgender, ठीक है, मिनॉरिटीज़ और economically backward class E B C के लिए यहाँ पर दो सौ पचास रुपये आपकी फ़ीस रखी गई है। तो ये दोनों जो आपको फीस दी हुई है ये दोनों आपको रिफंडेबल होगी। यहाँ पर पाँच सौ रुपये भी जब सभी की कैटेगरी वालों को यहाँ पर रिफंड हो जाएगी अगर आप सीबीटी में इन्वॉल्व होते हो तो। यानी कि अगर आप परीक्षा देते हो, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है वो अगर आप देते हो तो आपको ये फीस वापस आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी जाएगी, ठीक है। कंप्लीट आप ये पूरा देख सकते हो नोटिफिकेशन अच्छे से। जो भी आपको यहाँ का आप फॉर्म फिलअप करो उसकी जो फीस रिफंड होगी वो फीस रिफंड का सात पॉइंट चार में आप यहाँ पर देख सकते हो। इसमें पॉइंट में आपको अच्छे से दिया हुआ है, ठीक है, फीस रिफंड के बारे में ही कि आप जब भी फॉर्म फिलअप करोगे तो इसमें आपको अपना नेम, बैंक का नेम, ठीक है, और अपना नेम ऑफ अकाउंट होल्डर, आपका खुद का नाम और अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड आपको डालना पड़ेगा। जो आपकी फीस होगी चार सौ रुपये वो आपको यहाँ पर वापस से रिफंड कर दी जाएगी। सौ रुपये नहीं किए जाएंगे, सिर्फ चार सौ पचास रुपये आपको, सॉरी फ्रेंड, चार सौ रुपये किए जाएंगे, ठीक है। और इसमें आपको दो सौ पचास रुपये माइनस बैंक चार्जेज यहाँ पर है वो यहाँ पर सबसे लिए जाएंगे। तो आप कंप्लीट एक बार इसको देख लीजिए। आपका इसमें जो सिलेक्शन होगा वो तीन प्रोसेस से तीन, तीन स्टेप के बाद में आपका होगा। सबसे पहले आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, इसके बाद में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन डीवी होगा, इसके बाद में आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, इसके बाद में आपको यहाँ पर फाइनल आपकी मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी और आपका सिलेक्शन इसमें हो जाएगा। और जो भी आपका सिलेक्शन होगा उसके बारे में आपको यहाँ पर आरआरबी की वेबसाइट पर और आपको एसएमएस और ईमेल द्वारा सूचित कर दिया जाएगा। आपका टेस्ट होगा उसमें जो पेपर है यहाँ पर आपका होने वाला है, ठीक है। तो इसमें आप जो इसका पैटर्न एंड syllabus आप देखते हो, टोटल आपके नब्बे मिनट का पेपर होगा और सौ क्वेश्चन आपके यहाँ पर आने वाले हैं। वो इसमें माइनस मार्किंग होगी वन, वन अपॉन थ्री, यानी कि एक बटा तीन आपकी माइनस मार्किंग भी इसमें होने वाली है। और नॉर्मलाइजेशन भी इसमें आपको देखने को मिल जाएगा अगर मल्टीपल शिफ्ट में आपका एग्जाम होता है तो।
काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी यहाँ पर यहाँ पर पॉइंट दिया हुआ है। मिनिमम पासिंग परसेंटेज आपका चाहिए जो अनरिजर्व, और अगर आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से आते हो तो आपका चालीस परसेंट मार्क्स होंगे, तो ये आपको यहाँ पर पासिंग मार्क्स में आपको गिना जाएगा। और O B C N C L के लिए आपको तीस परसेंट रखा गया है, एस सी के लिए तीस परसेंट और एस टी के लिए पच्चीस परसेंट रखा गया है, ठीक है, ध्यान रखिए। और रिलैक्स बाय आप दो परसेंट आपको पी डब्ल्यू डी वालों को यहाँ पर छूट यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। कुल मिला के अगर आप जनरल और ई डब्ल्यू से हो तो चालीस परसेंट आपको लाने पड़ेंगे, यानी कि जो भी जितने का अगर सौ, सौ नंबर का पेपर होता है, ठीक है, तो आपको यहाँ पर लगभग लगभग चालीस नंबर आपको लाने अनिवार्य है, ठीक है। मैं एग्जांपल समझा रहा हूँ आपको। अब इसमें जो आपका यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर इसका जो यहाँ पर सीबीटी के लिए आपका जो ग्रेड फर्स्ट यहाँ पर सिग्नल के लिए यहाँ पर आपको दिया हुआ है, इसका syllabus जो रहेगा जनरल अवेयरनेस का आपका जो रहने वाला है वो यहाँ पर देखते हो नंबर दस क्वेश्चन आएंगे और दस मार्क के आपके रहने वाले हैं। और जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के आने वाले हैं पंद्रह क्वेश्चन और पंद्रह नंबर के आपका रहने वाला है। Base, basic of computer and application के बीस क्वेश्चन आएंगे और बीस नंबर के आपके रहने वाला है। और मैथमेटिक्स यानी गणित का जो आपका आएगा बीस क्वेश्चन आएंगे और बीस नंबर के ये भी आपके रहने वाले हैं। और बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग के आपके पैंतीस क्वेश्चन आएंगे और पैंतीस आपके नंबर का रहने वाला है, ठीक है। और टोटल जो आपका होगा सौ, सौ क्वेश्चन होंगे और सौ नंबर का एक पेपर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के लिए भी आप देख सकते हो सेम यहीं पर यही रहने वाला है पैटर्न पूरा, चालीस परसेंट चाहिए, तीस परसेंट चाहिए, टोटल आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख पा रहे हो। आपको इसका पूरा टॉपिक समझना है, मैथमेटिक्स, जनरल, यहाँ पर किन किन टॉपिक से आपके क्वेश्चन आएंगे, तो पूरा आप अपने वीडियो को पॉज करके देख सकते हो। टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के लिए जो आपका syllabus रहने वाला है, इसमें आपने देख सकते हो यहाँ पर मैथमेटिक्स के आपके जो क्वेश्चन आएंगे पच्चीस क्वेश्चन आएंगे और पच्चीस नंबर का आपको ये देखने को मिल जाएगा। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के आपके पच्चीस, पच्चीस क्वेश्चन आएंगे और पच्चीस नंबर का ये भी आपको देखने को मिल जाएगा। जनरल साइंस का आपका चालीस क्वेश्चन आएंगे और चालीस नंबर का एक आपका रहने वाला है। जनरल अवेयरनेस का आपके दस क्वेश्चन आएंगे और दस नंबर का रहने वाला है। टोटल आपका सौ क्वेश्चन आएंगे और सौ नंबर का ये पेपर आपका होने वाला है। तो ये जो पूरी जानकारी थी मैंने आपको इस वीडियो के अंदर दे दी है। इसका फॉर्म जो कल से शुरू हो रहा है तो फॉर्म फिलअप का मैं वीडियो अलग से लेकर आने वाला हूं, तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप एस सी एस टी से हो तो आपका पूरा कास्ट सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट अगर आप बनाते हो तो आपका इसको जो फॉर्मेट है वो फॉर्मेट ये रहेगा, इसको आपको नोटिफिकेशन के अंदर देखने को मिल जाएगा। इसी तरह से आपको बनाना है। और अगर आप O B C N C L से आते हो तो इसका जो सर्टिफिकेट बनेगा वो कुछ इस तरह से बनेगा, ये भी आप अपने स्क्रीन पर ये ठीक है देख पा रहे हो, ये भी आपको नोटिफिकेशन के अंदर मिल जाएगा, ऑफिशियल नोटिफिकेशन के अंदर आपको ये देखने को मिल जाएगा। Self declaration by OBC NCL के लिए आपका कैंडिडेट के लिए आपका यह रहेगा, पूरा फॉर्म आपको सेम इन्हीं को आपको फिलअप करना पड़ेगा, यही आपके मायने होंगे, ठीक है। Income assist certificate to be produced by economically weaker section, यानी कि ईडब्ल्यूएस के लिए आप अगर फॉर्म फिलअप किया है आपने ईडब्ल्यूएस से तो आपका ये आपका ये फॉर्म रहने वाला है, तो इसको भी आपको भरना पड़ेगा कंपलसरी है, ठीक है। और income certificate of for economically backward class candidates के लिए आपका ये फॉर्म रहने वाला है। तो कंप्लीट जो पूरा है और डिक्लेरेशन आपका ये रहने वाला है। तो कंप्लीट जो पूरा है ये आपको नोटिफिकेशन के अंदर देखने को मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो का भी पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए। इंस्टाग्राम का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा।